नमस्कार स्टूडेंट्स, पिछली क्लास में हम चर्चा कर रहे थे धन निष्कासन के साधनों की। देखिए, धन निष्कासन के प्रमुख जो साधन हैं उनमें पहला हम ले सकते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापार। ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत के व्यापार पर पूरा नियंत्रण स्थापित कर लिया था और एक अतुल धनराशि इंग्लैंड को भेजना प्रारंभ कर दिया था। व्यापार जो है इस प्रकार से किया जाता था कि कच्चा माल खरीदने के लिए पूंजी राजस्व की बचत में से ली जाती थी। भारत से कच्चा माल वो बहुत कम कीमत पर खरीदते थे। इंग्लैंड के कारखानों में वो माल तैयार होता था और तत्पश्चात ऊँची कीमतों पर उस माल को बेचा जाता था। ब्रिटिश जो व्यापारिक नीति थी, इस व्यापारिक नीति से भारत के लघु कुटीर उद्योग धंधे पतन के कागार पर पहुँच गए थे। दूसरी तरफ इंग्लैंड के जो कल कारखाने हैं वो उन्नत स्थिति में पहुँच गए थे। यदि हम राजस्व और व्यय के विवरण के अनुसार कंपनी प्रशासन के छः वर्षों में बंगाल का शुद्ध राजस्व एक करोड़ तीस लाख छियासठ हज़ार नौ सौ इक्यानवे पाउंड था और कुल जो खर्च है वो नब्बे नब्बे लाख सत्ताईस हज़ार छः सौ नौ पाउंड था। इस प्रकार चालीस लाख उनचालीस उनचालीस हज़ार एक सौ बावन पाउंड का शुद्ध अधिशेष कंपनी के पास <coughs> रह जाता था। ये अधिशेष की राशि जो थी उससे यहाँ कच्चा माल खरीदा जाता था और फिर वो ब्रिटेन भेज दिया जाता था। साथ ही वस्तुओं के रूप में भी अधिशेष राशि को ब्रिटेन भेजा जाता था। तो ये जो व्यापारिक नीतियाँ थी अंग्रेज़ों की, उन व्यापारिक नीतियों के माध्यम से भारत का धन इंग्लैंड गया। साथ ही यहाँ के राजाओं से संधियाँ करके भी एक कंपनी ने बहुत बड़ी लूट की थी। जैसे कंपनी ने अपनी इच्छा अनुसार भारतीय नरेशों को गद्दी पर बिठाकर उनसे विपुल धन प्राप्त किया। प्लासी के युद्ध के बाद जब मीर जाफ़र बंगाल का नवाब बना तो उससे कंपनी को लगभग तीन करोड़ रुपए दिए। इसके अतिरिक्त उसने अंग्रेज अधिकारियों को साढ़े बारह लाख पाउंड दिए थे। इस प्रकार जब जब बंगाल की गंदी गद्दी पर नया नवाब बैठता था तो कंपनी और उसके अधिकारियों को विपुल धनराशि नजराने के रूप में प्राप्त होती थी। तो इन माध्यमों से भारत का जो धन है उसका निष्कासन इंग्लैंड को हो रहा था।
एक सार्वजनिक जो ऋण है, वो भी धन निष्कासन के माध्यम बने। भारत में होने वाले युद्धों तथा ब्रिटिश प्रशासन संबंधी जो व्यय होते थे, उन्हें भारतीय ऋण कहा जाता था। 1914 से पहले ब्रिटिश पूंजी का लगभग सत्तानवे प्रतिशत भाग भारत सरकार की विभिन्न योजनाओं में, जैसे रेल, सड़क परिवहन, बैंक, चाय, रबर आदि के बगीचों, कृषि साधनों के उपयोग आदि कार्यों में लगा था। इसके अतिरिक्त अंग्रेज़ों ने भारत में अपनी सत्ता को बनाए रखने के लिए ऋण लिया था, जिसका घातक प्रभाव भारत की अर्थव्यवस्था पर पड़ा। भारत से जो धन इंग्लैंड जाता था, वही धन सार्वजनिक ऋण के रूप में पुनः भारत आ जाता था। दादा भाई नौरोजी ने इस संदर्भ में कहा है कि भारत का धन ही भारत से बाहर जाता है और फिर वही धन भारत को ऋण के रूप में दिया जाता है। तो ये राशि जो ऋण के रूप में ली जाती थी, इस पर बहुत अधिक ब्याज लगता था और इस माध्यम से भारत के धन का निष्कासन हो रहा था। होम चार्जेज भी धन निष्कासन का एक माध्यम बने। होम चार्जेज में भारत सचिव के कार्यालय का प्रशासनिक व्यय, अंग्रेज अधिकारियों की पेंशनें, भत्ते की राशि, सुरक्षा सेवाओं पर व्यय, इंडिया काउंसिल का व्यय, चीन और ईरान के दूतावासों पर व्यय, सार्वजनिक ऋण तथा उसका ब्याज भारत के विभिन्न विभागों के लिए किया गया व्यय सम्मिलित था। भारत पर सैनिक व्यय भार बहुत बड़ी बढ़ गया था। ब्रिटिश सरकार चीन, फारस, बर्मा, अफ़गानिस्तान आदि में बड़ी बड़ी सेनाएँ रखती थी और जिसका समस्त जो खर्चा है वो भारत पर डाला जाता था। इस प्रकार चीन और फारस में खुलने वाले दूतावासों का व्यय भी भारतीय कोष पर डाला जाता था। इंग्लैंड में जो अधिकारी भारत के शासन का कार्य करते थे, उनका खर्च भी भारतीय जनता को चुकाना पड़ता था। तो इन विभिन्न व्ययों पर एक बड़ी धनराशि खर्च की जाती थी और ये धनराशि भारत के राजकोष से निकाली जा रही थी। तो ये भी एक माध्यम बना होम चार्जेज। रेल निर्माण भी धन निष्कासन का माध्यम बना। भारत में रेलों के निर्माण के लिए अंग्रेज ब्रिटिश पूंजियों को अत्यधिक लाभ पर रेल निर्माण का कार्य दिया गया। उन्हें पूंजी विनियोग पर शुरू में पाँच प्रतिशत का गारंटी ब्याज देने का आश्वासन दिया गया। साथ ही लाभ में भी आधा हिस्सा देना स्वीकार किया था। इस प्रकार अठारह सौ उनचास से 1900 की अवधि में भारत को अट्ठावन करोड़ रुपए का घाटा उठाना पड़ा, जो अंग्रेज़ पूंजीपतियों को गारंटी भुगतान के रूप में चुकाया गया। तो ये रेल निर्माण एक एक तरह से धन निष्कासन का माध्यम बना। विनियोग जो है वो भी ए, एक धन निष्कासन का माध्यम था। कंपनी अपने अर्जित लाभ का जो हिस्सा इंग्लैंड नहीं भेजती थी उसे भारत में विनियोग माना जाता था, जिस पर भारतीयों को ब्याज और लाभांश वसूल किया जाता था। इस विनियोग की राशि 1903 से 15 की अवधि में औसतन 19.23 लाख पौंड वार्षिक थी। साथ ही <coughs> अन्य जो साधन हैं वो भी धन निष्कासन में कारगर थे। जैसे भारत से अफीम का जो निर्यात है वो चीन को किया जाता था और इस व्यापार का लाभ इंग्लैंड को भेज दिया जाता था। सरकारी आय का व्यय भी इस प्रकार किया जाता था कि जिससे अंग्रेज़ों का अधिक लाभ हो। केवल पंद्रह प्रतिशत सार्वजनिक कल्याण के कार्यों पर खर्च किया जाता था और इस खर्च में निरंतर वृद्धि होती चली गई। जहाँ अठारह सौ छप्पन में व्यय की राशि तीन करोड़ बीस लाख पौंड थी, वहीं अठारह सौ सत्तर इकहत्तर में वह राशि बढ़कर चार करोड़ अस्सी लाख पौंड हो गई। इससे आंतरिक आर्थिक निष्कासन में निरंतर वृद्धि होती गई और पिचहत्तर प्रतिशत जो राजस्व है गरीबों से लिया जाता था, क्योंकि राजस्व आबकारी, नमक कर, स्टाम्प कर आदि का अधिकतर भाग उन्हीं को देना पड़ता था। लगान की दर इतनी थी कि किसान सदैव ऋण के भार में दबा रहता था। तो इन माध्यमों से भी जो धन है उसका निष्कासन हुआ। अब बात ये आती है कि भाई ये धन निष्कासन जो हुआ, इस धन निष्कासन के क्या परिणाम रहे। भारत से इंग्लैंड की ओर धन के प्रवाह से देश को बहुत अधिक आर्थिक दुष्परिणाम भोगने पड़े थे। आर्थिक दुष्परिणामों का प्रभाव सामाजिक और राजनीतिक क्षेत्र में अत्यंत व्यापक पड़ा, जिससे निम्नानुसार व्यक्त किया जा सकता है। पूंजी का संचय न हो पाना और दरिद्र देश की दरिद्रता का बढ़ना। देखिए, जब विभिन्न माध्यमों से धन भारत से इंग्लैंड गया तो भारत के राजकोष में पूंजी का संचय नहीं हो हो पाया और तत्पश्चात भारत एक दरिद्र देश बनता गया। साथ ही <coughs> निर्धनता में भी वृद्धि हुई। धन निष्कासन के परिणाम स्वरूप भारत की जो निर्धनता है वो लगातार बढ़ती गई। धन, खाद्यान्न, कच्चे माल आदि के निष्कासन के कारण पैदावार कम हो गई, देश में गरीबी बढ़ती गई। धन निष्कासन के कारण पूंजी का अभाव हो गया, जिसके कारण औद्योगिक विकास नहीं हो सका।
इसके बाद बात आती है कि नैतिक निर्गम को जन्म। देखिए, नैतिक निर्गम से अभिप्राय है कि बहुत से उच्च अधिकारी जो हैं वो भारत के खर्चे पर यहाँ सेवाएँ देते थे, बड़े ऊँचे ऊँचे पदों पर वो नियुक्त थे और वो उन व्यक्तियों को लंबे समय तक नौकरी करने से अनुभव हो जाता था, किंतु <coughs> ये व्यक्ति सेवानिवृत्ति के पश्चात अपने देश लौट जाते थे। तो उनके अनुभवों का जो लाभ है भारत के प्रशासन को जो मिलना चाहिए था वो नहीं मिल पाया। एक नैतिक निर्गम भी हुआ धन निष्कासन के फलस्वरूप। देश के औद्योगिकरण के लिए आर्थिक साधनों का भी अभाव हो गया। देश के औद्योगिकरण के लिए आर्थिक साधनों का अभाव इस परिप्रेक्ष्य में हम मान सकते हैं कि धन का <coughs> निष्कासन है वो बड़ी मात्रा में हुआ था, तो उसके फलस्वरूप भारतीयों के पास साधनों का अभाव हो गया, जिससे औद्योगिकरण में बाधा बाधा बनी। जैसे कि डॉक्टर एम एस जैन का कथन है कि भारत के औद्योगिक पिछड़ेपन के लिए प्रमुख कारण अंग्रेजी सरकार थी और उनकी आर्थिक नीति थी, जिसके अनुसार धन निष्कासन करके भारत को निर्धन बना दिया गया था और इस निष्कासन से यहाँ पूंजी संचय नहीं हो पा सका, नहीं हो सका। तत्पश्चात यहाँ कोई औद्योगिक जो विकास होना चाहिए था वो नहीं हो पाया। साथ ही कच्चे माल का बड़ी मात्रा में निर्यात किया जाता था और भारत औद्योगिक क्षेत्र में निरंतर पिछड़ता गया। इसके बाद बात आती है कि विदेशी पूंजी का प्रवेश और देश का शोषण। एक विभिन्न माध्यमों से या वस्तुओं के रूप में भारत से धन का निष्कासन हो रहा था और भारत से निष्कासित की गई जो पूंजी थी वही पूंजी बाद में विदेशी ऋण के रूप में यहाँ आती थी और उस ऋण के ऊपर बड़ा ब्याज देना पड़ता था, जिसके कारण से देश का आर्थिक जो शोषण है वो बड़ी मात्रा में हो रहा था। करों का भार भी लगातार बढ़ता गया। धन निष्कासन के कारण भारतीयों पर करों का बोझ अत्यधिक बढ़ गया था। भारत में प्रति व्यक्ति आय का चौदह प्रतिशत से अधिक कर भार था, जबकि इंग्लैंड में ये केवल सात प्रतिशत से कम था। इसके अतिरिक्त एक निर्धन व्यक्ति को, कम आय वाले व्यक्ति को इन करों को चुकाने के लिए ऋण लेना पड़ता था और इस ऋण पर दिए जाने वाले ब्याज के कारण उस पर आर्थिक बोझ निरंतर बढ़ता गया, जिसके कारण से हम मान सकते हैं कि करों का जो बोझ है उस पर इतना अधिक था कि वो समय पर कर चुकाने में सक्षम नहीं था।
इसके बाद पश्चात बात आती कि लघु और कुटीर उद्योग धंधों का पतन। धन निष्कासन के कारण भारत से कच्चा जो माल है सस्ती दरों पर इंग्लैंड को भेज दिया जाता था और वहाँ से निर्मित माल ऊँची कीमतों पर भारत के बाजारों में बेचा जाता था। भारत के लघु और कुटीर कुटीर उद्योग विदेशी प्रतिस्पर्धा के कारण नष्ट होते चले गए, जिससे देश में गरीबी और बेरोजगारी बढ़ी और लघु कुटीर उद्योग धंधा, धंधों की अत्यधिक दुर्दशा होती गई। देश में बार बार अकाल का पड़ना, धन निष्कासन के कारण देश में गरीबी बढ़ती गई और पूंजी के अभाव में औद्योगिक विकास नहीं हो सका। भारतीयों की निर्धनता का ये मूल कारण था। इस कारण से देश में बार बार अकाल पड़ते गए और उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में लगभग चौबीस अकाल पड़े थे, जिनमें दो करोड़ पचासी लाख लोग भूख के कारण मृत्यु के मुँह में चले गए थे। उन्नीस में बंगाल में भीषण अकाल पड़ा था, जिसमें लगभग तीस लाख लोग मौत के मुँह में चले गए थे। गाँवों में गरीबी जो है उसकी वृद्धि होती गई। साथ ही किसानों और मजदूरों की स्थिति का हम अवलोकन करें तो बहुत ही शोचनीय इनकी दशा थी। धन निष्कासन का किसानों और मजदूरों पर घातक प्रभाव पड़ा था। किसानों से भू राजस्व इतना अधिक लिया जाता था कि सदैव ऋण के बोझ के नीचे वो दबे रहते थे, उन्हें भरपेट भोजन भी नहीं मिलता था। और ग्रामीण उद्योग के नष्ट हो जाने से अनेक किसानों को अपनी ज़मीन बेचनी पड़ी थी और जीवन निर्वाह के लिए मजदूरी करनी पड़ रही थी। तो धन निष्कासन कारण लोगों की क्रय शक्ति का ह्रास होने लगा था। अकाल, महामारी आदि के वो शिकार हो रहे थे। कुल मिलाकर अंग्रेजी इस शासन में मजदूरों और किसानों की दशा है वो बहुत शोचनीय हो गई थी। एक परिणाम रहा कि गाँवों में निर्धनता का बढ़ना। दादा भाई नौरोजी के अनुसार धन निष्कासन का प्रभाव देश के भीतर भी पड़ा। सरकार की आय का पचहत्तर प्रतिशत से अधिक भाग गाँव और कृषकों से वसूल किया जाता था और राजस्व का नगण्य जो भाग है गाँवों पर खर्च किया जाता था। खर्च का प्राय साठ प्रतिशत भाग प्रशासन प्रतिरक्षा शांति व्यवस्था से संबंधित था, जो शहरों में खर्च होता था। गाँवों से कर लिया जाता था और नगरों में खर्च किया जाता था। तो इसके फलस्वरूप गाँवों में निर्धनता है वो लगातार बढ़ती गई थी और भारत में विदेशी पूंजीपतियों का आधिपत्य भी हुआ। धन निष्कासन के परिणाम स्वरूप।
विदेशी पूंजी को भारत में एकाधिकार के लाभ मिल गए, क्योंकि देशी पूंजी में प्रतिस्पर्धा की पर्याप्त शक्ति और सामर्थ्य नहीं था। इस प्रकार भारतीय पूंजी एक दरवाजे से निकलकर विदेशों में चली गई और वही पूंजी दूसरे दरवाजे से भारत में विदेशी पूंजी बनकर प्रविष्ट हुई। इस प्रकार भारत में ब्रिटिश पूंजी को बढ़ावा मिला और रेलों के निर्माण में आधुनिक ढंग के कारखानों की स्थापना हुई और विदेशियों का आदि, किंतु उन कारखानों पर विदेशों का जो आधिपत्य है वो लगातार बना रहा, जिससे भारतीय उद्योगों का ह्रास हुआ। एक परिणाम रहा कि भारतीय कृषि का पिछड़ा रहना। प्रोफेसर आर सी दत्त का मानना है कि किसानों से भारी भू राजस्व वसूल किया जाता था और उन पर उनसे प्राप्त जो राशि थी उस राशि का प्रयोग कृषि के विकास में नहीं करके कच्चा माल खरीदने में किया जाता था और वो कच्चा माल इंग्लैंड को भेज दिया जाता था और जिससे भारतीयों को कच्चा माल उपलब्ध नहीं हो सके। इस प्रकार से की नीति से जो यहाँ के लघु कुटीर उद्योग धंधे थे वो पतन के कगार पर पहुँचे और या लघु कुटीर उद्योग धंधों को कच्चा माल भी उपलब्ध नहीं हो सका। तो ये सब परिणाम धन निष्कासन के देश को भुगतने पड़े। या हम सार रूप में धन के बाह्य प्रवाह अर्थात निर्गम ने भारत को आर्थिक पतन के मार्ग पर ला पटका। यदि भारत से वसूल की गई आय भारत के ही आर्थिक विकास में लगाई जाती तो भारत कभी का औद्योगिक देश बन गया होता। लेकिन विदेशी शासकों ने न केवल भारत के शासन का भारत में अपने शासन का मूल्य यहाँ से वसूल किया, वरन बदले में भारत के आर्थिक विकास के लिए कुछ भी नहीं किया। जो भी थोड़े बहुत प्रयत्न हुए मूल रूप से ब्रिटिश हितों की वृद्धि के लिए वो किए गए थे, अतः उनका अपेक्षित लाभ देश को नहीं पहुँचा। यही कारण है कि देश को लूटने वाले अंग्रेज जब भारत छोड़कर गए तो भारत विभाजन की कीमत पर मिला था। आज़ाद भारत विपन्न अवस्था में था। राष्ट्रीय जो सरकार जब यहाँ गठित हुई तो उस राष्ट्रीय सरकार के द्वारा यहाँ की अर्थव्यवस्था, यहाँ के उद्योग धंधों को सुधारने के प्रयास किए गए और उसी का परिणाम आज हम देख रहे हैं कि देश उन्नति के चरम कगार पर।